नमस्कार साथियों, आज कंप्यूटर एजुकेशन का बहुत ही महत्वपूर्ण टॉपिक करने जा रहे हैं। ये बेसिक कंप्यूटर का एक अभिन्न अंग है और आज हम बात करेंगे एक ऐसे का जो विषय है हमारा ईमेल। ईमेल के बारे में पढ़ेंगे। हर कंपटीशन एग्जाम्स में ईमेल के बारे में पूछा जाता है। जैसे हम ईमेल का क्या कार्य होता है, जैसे हम अपने फ़ोटोज़ या पीडीएफ या ई फाइल या ई बुक को हम डाउनलोड करके ईमेल से एक व्यक्ति से दूसरे व्यक्ति को या एक ऑर्गेनाइजेशन से दूसरी ऑर्गेनाइजेशन से एक देश से दूसरे देश में पल भर में ही भेज देते हैं। ईमेल एक ऐसा माध्यम है जिसके द्वारा सूचनाओं का आदान प्रदान होता रहता है। ईमेल एक इलेक्ट्रॉनिक्स मेल है, वे किस प्रकार हम भेजेंगे, आज हम पढ़ेंगे ईमेल क्या है और इसका प्रयोग कैसे कहाँ कहाँ किया जाता है, इसके बारे में हम डिस्कस करेंगे। हमारा जो पहला जो टॉपिक रहेगा कि ईमेल क्या है और ईमेल का एड्रेस क्या है और इसके ईमेल के लाभ क्या हैं, आज हम इसके बारे में डिस्कस करेंगे। सबसे पहले बात करते हैं कि जो मेन टॉपिक है हमारा ईमेल क्या है, इसका ईमेल का email address क्या है, ईमेल कार्य कैसे करती है, सामान्य डाक और ईमेल में क्या अंतर है, ईमेल के लाभ क्या हैं और ईमेल अकाउंट कैसे बनाया जाता है, इसके बारे में हम डिस्कस करेंगे। ईमेल अकाउंट जैसे आपको मोबाइल एंड्रॉयड सामान्य जीवन में एक ईमेल बहुत ही काम आता है। फॉर एग्जांपल हम बेसिक कंप्यूटर में ईमेल का एक अहम रोल होता है। सब आज हर घर में एंड्रॉयड फ़ोन है, मोबाइल हैं, सैमसंग के हैं, यू कहें एप्पल्स के हैं या एन वीवोज के हैं, बहुत सारी कंपनीज़ के हैं। सबसे पहले हम फ़ोन को चलाने के लिए उसमें अपने जैसे हम मार्केट्स में गए, कोई भी नया फ़ोन ख़रीदा है तो मैं सबसे पहले मोबाइल ख़रीदते ही हमें उसको चलाने के, रन करने के लिए एक ईमेल की ज़रूरत पड़ती है और उस ईमेल को के माध्यम से ही हमारा फ़ोन जो है उसमें चलता है, हमारे डाटा सेव होते हैं और हमारे जो कॉन्टैक्ट होते हैं या हमारे फ़ोटोज़ वगैरह सेव होते हैं, वे सभी ईमेल्स में सेव होते हैं और ये सभी हमें एक ईमेल के बिना संभव नहीं हो सकता। ईमेल एक ऐसी चीज़ है जो आपको आपके जीवन से संबंधित, आपके मोबाइल से संबंधित या यूँ कहें कि सबसे इम्पोर्टेंट जो रहेगा एक ईमेल बहुत ही महत्वपूर्ण माना जाता है। ईमेल के माध्यम से हम जैसे हम कोई टूर्नामेंट वगैरह करवा रहे हैं, जैसे हम स्टेट लेवल की या नेशनल टूर्नामेंट वगैरह हैं या कोई भी मीटिंग वगैरह कर रहे हैं तो हम वहाँ नहीं जा सकते, तो हम क्या करते हैं, मेल कर देते हैं, अपने डॉक्यूमेंट्स मेल करते हैं, फ़ोटो मेल कर देते हैं, स्कैन साइन मेल करते हैं या अपना जो पीडीएफ वगैरह मेल कर देते हैं। और वहाँ हम क्या होता है कि जूम के माध्यम से या अन्य कोई भी अन्य साधन हैं जिनके माध्यम से हम अपने वहाँ प्रेजेंस हो जाते हैं। जैसे कोई हमें मेल कर दिया तो ये प्रकार की होती हैं। मेल के बारे में हम डिस्कस करेंगे, ठीक है। और अकाउंट कैसे बनाते हैं इसके बारे में हम डिस्कस करेंगे। कुछ साल पहले हमें देखिए क्वेश्चन यहाँ बनता है कि कुछ साल पहले, कुछ समय पहले अपने सगे संबंधियों को हालचाल पूछने के लिए हम पत्रों का या लेटर्स का आदान प्रदान करते रहते थे, जिससे हम अपनी भावनाओं को व्यक्त करने करते थे। लेकिन इस पत्र को पहुँचने में काफ़ी समय लग जाता था और उस समय पोस्ट ऑफिस होते थे, पोस्टमैन आपका वो पत्र दो दिन में, पाँच दिन में, दस दिन में लेके आता था और जैसे ही पहुँचता था और एक दूसरे की सूचना हमें प्राप्त होती थी। परंतु अब आधुनिक समय में उस अब बदलाव हो चुका है और इस बदलाव के साथ साथ अब हमें ईमेल आखिर तक पहुँच गए हैं। आखिर ईमेल होता क्या है, इसके बारे में हम बात करेंगे। देखिए, सबसे पहला टॉपिक है ईमेल क्या है। ईमेल का अर्थ है इलेक्ट्रॉनिक मेल। देखिए, सबसे इम्पोर्टेंट जो टॉपिक है हमारा, ईमेल होती क्या है, इसके बारे में हम डिस्कस करेंगे। सबसे इम्पोर्टेंट जो टॉपिक है कि ईमेल क्या है और ईमेल को क्या कहते हैं, electronics mail, internet electronics mail भी कहते हैं, ठीक है। और इसे संदेश भेजने व संदेश पाने का एक माध्यम है। यह इंटरनेट से मिलने वाली एक विशेष सेवा है जो ईमेल पारंपरिक डाक का एक इलेक्ट्रॉनिक रूप है, जिस पर तरह से हम संदेश लिखने के लिए हम कागज़ पेन का प्रयोग करते हैं, उसी उसी तरह से हम ईमेल या संदेश भेजने के लिए हम कंप्यूटर का प्रयोग करते हैं। ईमेल से हम किसी भी समय चौबीस घंटे twenty four hour in seven days, twenty four hour in seven days, ठीक है, विश्व भर में कहीं भी अपना संदेश भेज सकते हैं। और इसे भेजने के लिए सबसे ज़रूरी है हमें संदेश भेजने वाले की हमें ईमेल या email address मालूम होना अनिवार्य है। जिस तरह से पहले डाक भेजते समय हमें पोस्ट कार्ड पर, लिफाफे पर अगले का जहाँ हमें लेटर भेजना था उसका पता होना अनिवार्य था, उसी प्रकार यहाँ भी ईमेल करते समय उनका एड्रेस मालूम होना बहुत ज़रूरी है। ईमेल भेजते समय हमें विभिन्न प्रकार के जो संदेश भेजने के लिए हमें email address होना अनिवार्य है। ये उस समय में जब हम प्राचीन समय की बात करें, कुछ समय पहले की बात करें, ये पोस्टमैन थे, जो पोस्टमैन थे और डाक लेकर आते थे। उसी प्रकार आज के समय में हमें क्या होना चाहिए, इंटरनेट तो प्लस था और इसके जो माध्यम है इलेक्ट्रॉनिक्स जो सिस्टम है हमारा कंप्यूटर है या लैपटॉप से हम ईमेल करते हैं तो हमारे पास ईमेल भेजने के लिए एक इंटरनेट प्लस कंप्यूटर होना अनिवार्य है, जो हम अपनी बात को भेज सकते हैं। ठीक है, और सबसे इम्पोर्टेंट जो रहेगा वो सबसे है। अगला क्वेश्चन है हमारा, अगला जो पॉइंट बनेगा कि ईमेल का पता या email address, इसके बारे में हम बात करेंगे। सबसे पहले बात करते हैं कि प्रत्येक ईमेल के एड्रेस के दो भाग होते हैं। देखिए सबसे इम्पोर्टेंट है ये क्वेश्चन आपको कभी नहीं बताया हुआ किसी ने कि बेसिक कंप्यूटर में हमने आपको डिस्कस किया है इसमें कि email address के दो भाग होते हैं, एक जो एट द रेट होता है, ठीक है, for example at the rate का प्रयोग क्या करते हैं, जैसे कि हम ये दिखा एट द रेट का प्रयोग किया जाता है। उदाहरण के तौर पर Kapoor at the rate Hotmail dot com, इसमें कपूर किसी भी व्यक्ति किसी भी व्यक्ति जो ईमेल भेज रहा है या प्राप्त कर रहा है का नाम है या उसका नाम या उपनाम है या सब मिला जुला कोई शब्द है या कुछ अन्य शब्द हैं जो मेल भी हो सकती हैं, जिससे उस व्यक्ति की पहचान का पता लगाने के लिए हमें यूज़र आईडी कहा जाता है। और किसी भी यूज़र आईडी की जितने भी ईमेल होंगे उनके सब यूज़र आईडी अलग अलग होंगी और यूज़र आईडी अलग होंगी तो आपकी मेल बन जाएगी। जैसे हम ईमेल बनाते समय हम क्या करते हैं, कोई भी मेल बनाते हैं तो ईमेल जो ऑलरेडी होती है ना उस पर बनती नहीं है, उसके सर कुछ नेम है ना सर्च के सजेशन में दे देती है और उनके आधार पर ही हम ईमेल्स के बारे में डिस्कस करते हैं। ठीक है, ईमेल्स के जो क्वेश्चन है उसके अगला क्वेश्चन इसमें बताया गया है email id से किसी व्यक्ति का यूज़र आईडी ईमेल सेवा देने वाली कंपनियों के द्वारा मान्यता प्राप्त होती है। अर्थात हम अपना यूज़र आईडी ईमेल सेवा प्रदाता कंपनी जैसे जी मेल डॉट कॉम है, हॉटमेल डॉट कॉम है या डॉट कॉम है या रेडिफ मेल डॉट कॉम है, अकाउंट अकाउंट खोलने को होता है। यदि हम हमारे द्वारा चुना गया यूज़र आईडी किसी के पास है या दो लोगों के पास हो सकता है, परंतु कुछ ना कुछ एक या दो नंबर चिन्ह जो अलग हो सकते हैं लगाकर लगा सकते हैं, जिससे ताकि हम उनसे अलग हो सकें। एक नाम में सबसे परम अंडर रूट और वन, दूसरे व्यक्ति का परम दो तीन चार। इस दोनों के भाव में जो मेल सर्वर हैं वे जुड़ते नहीं हैं और एक अलग हो जाते हैं। जैसे कपूर लिखा है ना, पहले पहले कपूर था, एट द रेट हॉटमेल था, डॉट कॉम था। अब यह कपूर के नीचे ये जो सिंबल है वन लगा दिया और इसे क्या हुआ, हॉटमेल डॉट कॉम, तो मेन से मेल सर्वर बन गया है। email id को तैयार कैसे करते हैं, लिखते कैसे हैं, इसके बारे में हम डिस्कस करेंगे। तो इसमें हम बताएंगे कि email id से कार्य करने के लिए सबसे इम्पोर्टेंट जो रहेगा कि क्या है, इसमें email id कार्य करते हैं, ये समझने के लिए आए आइए हम अपने सबसे पहले एक सामान्य डाक भेजने के लिए कैसे एक सामान्य पत्र भेजने के लिए निम्न कार्य करते हैं। सबसे पहले हम पत्र को लिखते हैं, पत्र लिखते हैं, उसके लिफाफे में रखते हैं, ठीक है। लिफाफे में रखने के बाद उस लिफाफे में जहाँ भेजने वाला होता है उसका पता लिखते हैं, एड्रेस लिखते हैं और उसे टिकट चिपकाते हैं और हमें डाकखाने जो डाकघर होता है, पोस्ट ऑफिस होता है, उसके जो लेटर बॉक्स होता है उसमें हम डाल देते हैं, ठीक है। सेम ऐसे ही होता है। सबसे पहले हम क्या अपनी email बनाएंगे, फिर उसके अंदर टेक्स्ट वगैरह लिखेंगे, फिर अगले की जो email है वो डालेंगे और email डाल के फिर हम क्या करेंगे, उसकी email डालने के बाद उसमें हम सेंड कर देंगे। अटैच का कोई फ़ोटोज़ वगैरह हो तो उसको मैं जैसे इंटरफेस होता है उसमें अटैच वगैरह करके यहाँ से अटैच करके उसको हम क्या करें, इसको सेंड कर देंगे, ठीक है। सेंड का ऑप्शन आ जाएगा अटैच करके, ठीक है। पहले अपनी जहाँ भेजना उसे email को इस प्रकार अपने email का कार्य करते हैं। और ये था email के बारे में कुछ इम्पोर्टेंट जानकारियाँ। अगर आपको अच्छी लगी हो तो शेयर करें।